नमस्कार, MP News में आप सभी का बहुत स्वागत है। News Room में इस वक्त आपके साथ मैं हूं श्रद्धा बुंदेला और सबसे पहले News Room में बात कर लेते हैं सियासत की। विधानसभा चुनाव 2023 जिसे लेकर सभी दूर चर्चाएं हो रही है और इसी कड़ी में सभी पार्टियां जो है वो जुड़ चुकी हैं। हम आपको बता दें कि हर पार्टी अपने अपने स्तर पर अपनी अपनी रणनीति बनाकर काम कर रही है। बीजेपी हो, कांग्रेस हो या अन्य पार्टियां हो, सभी अपना अपना काम कर रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें आरोप प्रत्यारोप भी लगाए जा रहे हैं। हम आपको बता दें कि बीजेपी जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है और उसी तर्ज पर अब कांग्रेस जो है वो जन आक्रोश रैली निकालने की तैयारी कर चुकी है और जन आक्रोश रैली निकाली जा रही है। हम आपको बता दें कि जन आक्रोश यात्रा में कांग्रेस जो है वो सरकार की विफलताओं को जनता को बताएगी और यात्रा का रोड मैप तैयार भी हो चुका है। वहीं जन आक्रोश यात्रा में कांग्रेस को नाराज, कांग्रेस के नाराज नेताओं के आक्रोश का डर भी यहां पर सता रहा है और इसी कड़ी में जन आक्रोश यात्रा से पहले कांग्रेस नाराज नेताओं को साधने में लगी हुई है। यात्रा की जिम्मेदारी संभाल रहे नेताओं को पीसीसी चीफ की तरफ से निर्देश दिए गए हैं। जारी पत्र में कहा गया है कि नाराज नेताओं की पहचान कर लिस्ट तैयार की जाए। यात्रा के आगमन के तीन दिन पहले इलाके के नाराज नेताओं को बड़े नेताओं से मुलाकात करवाने की रणनीति यहां पर बना, बनती हुई नजर आ रही है। नाराज नेताओं को एआईसीसी सचिव, टीम लीडर्स और सह प्रभारी के साथ बैठक करवाई जाए। कांग्रेस की कोशिश है कि यात्रा के पहले नाराज नेताओं की नाराजगी दूर कर दी जाए। नाराज नेताओं को मनाकर उन्हें यात्रा और चुनाव में एक्टिव करने की यहाँ पर रणनीति भी बनाते हुए कांग्रेसी नजर आ रहे हैं। तो ये हो गई सियासी सियासत की बात। आगे बढ़ते हैं और अब हम News Room में करेंगे सिर्फ और सिर्फ बारिश की बात, क्योंकि बारिश लगातार कहर बरपा रही है। पिछले कुछ समय से और कुछ दिनों से हो रही लगातार बारिश से जनजीवन लोगों का अस्त व्यस्त हो चुका है। कई इलाके डूब प्रभावित हो चुके हैं, कई नदियां उफान पर आ चुकी है और हम सभी दूर देख रहे हैं कि जिस तरह से बारिश हो रही है उससे त्राही त्राही चारों ओर मची हुई है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं धार की, जहां पर 24 घंटे से लगातार बारिश जारी है और हम आपको बता दें कि मूसलाधार बारिश से यहां के लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो चुका है। जिले में कई जगहों पर बाढ़ जैसे हालात हो चुके हैं और ग्राम दुगनी में कच्चे मकान की छत गिरने से पति पत्नी की मौत की खबर भी सामने आ रही है। वहीं कारम नदी के पास दो गांवों में कुछ लोग और भंडाखों में भी खेतों में काम करने के लिए गया परिवार अचानक से पानी में बह गया। पानी में बह गया, जिनका रेस्क्यू कर उन्हें बचा लिया गया। जिले के ग्राम दुगनी में तेज बारिश से कच्चा मकान गिर गया और इस घटना में घर के अंदर मौजूद पति पत्नी की मौत हो गई। परिजनों का अब रो रो कर बुरा हाल है। सारे इलाकों के कुछ इसी हालात बने, कुछ इसी तरह से हालात बने हुए हैं और पूरी जो जगह है वो जलमग्न हो चुकी है। हर दूर हर जगह सिर्फ बारिश ही बारिश, पानी ही पानी नजर आ रहा है। खबरों में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं शिवना नदी की। जी हाँ, हम बात कर ले रहे हैं यहाँ पर शिवना नदी की, जहाँ पर जिले के अपस्ट्रीम इलाके में लगातार तेज बारिश हो रही है और उसी बीच शिवना नदी में उफान आने से भगवान पशुपतिनाथ मंदिर में शिवना नदी के बाढ़ का पानी अंदर घुस गया। देर रात करीब ढाई बजे पानी का बहाव बढ़ने के कारण शिवना नदी ने भगवान पशुपतिनाथ के गर्भगृह में प्रवेश कर उनके चारों मुख जलाभिषेक जल मुखों का जलाभिषेक किया और करीब तीन घंटे तक चार मुखों के जलमग्न रहने के बाद सुबह पाँच बजे पानी उतरना शुरू हुआ, जिसके बाद प्रबंधन ने मंदिर में साफ सफाई का काम शुरू किया। इस दौरान भक्तों के प्रवेश पर पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया गया और वहीं गर्भगृह में सफाई के चलते सुबह सात बजे होने वाली आरती आठ बजकर तीस मिनट पर शुरू हो सकी। आपको बता दें कि मंदसौर के लिए शिव और शिवना का मिलन बेहद संयुक्त सही अद्भुत संयोग माना जाता है और इस वर्ष यह पहली बार हुआ। वर्तमान में शिवना नदी का पानी जो है मंदिर परिसर में उतर गया, लेकिन शिवना नदी पूरी तरह से अपने पूरे वेग से बह रही थी। खबरों में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बात कर लेते हैं महेश्वर की। दरअसल मध्य प्रदेश में लगातार तेज बारिश हो रही है और खरगोन जिले के महेश्वर में नर्मदा नदी का जलस्तर जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसके चलते महेश्वर के अहिल्या घाट पर भी अहिल्या घाट भी पूरी तरह से डूब गया। इसके साथ ही महेश्वर के अति प्राचीन काशी विश्वनाथ भगवान के गर्भगृह में भी नर्मदा का जल पहुंच गया। महेश्वर के आसपास भी आसपास के इलाकों में भी कुछ ऐसी ही स्थिति बनी हुई है, जहां पर बहुत सारी जगह पानी जो है भर चुका है और काफ़ी लोग जो है वो परेशान होते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। खबरों में आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर बात कर लेते हैं jhabua की, जहाँ पर 36 घंटे से बारिश हो रही है। इतनी ज़्यादा बारिश हुई कि यहाँ पर अलर्ट जारी करना पड़ा। लगातार बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। नदी नाले उफान पर हैं। कुछ लोगों की मौत की खबरें भी सामने आई है और हम आपको बता दें कि मौसम विभाग ने अभी एक, एक दिन में 12 इंच बारिश यहाँ पर दर्ज की है और वहीं जिला प्रशासन ने हेल्पलाइन नंबर भी जारी कर दिया है। अतिवृष्टि यानी कि बाढ़ से संबंधित रेस्क्यू बचाव के लिए आप zero seven three nine two two four three three one nine पर संपर्क कर सकते हैं। इस तरह के नंबर जो है वो टीम की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। अगर, अगर आपको भी अब jhabua में आपको परेशानी है तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। नंबर फिर से हम बता देते हैं ज़ीरो सेवन थ्री नाइन टू और two four three three one nine पर आप संपर्क कर सकते हैं और ये टीम जो है वो आपको बचाव के लिए वहाँ पर पहुँच जाएगी। तो फिलहाल News Room में इतना ही। हम फिर हाजिर होंगे कुछ न्यू अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।